Astrology एक डिवाइन या दैवी विद्या है। अभी गोचर के लेक्चर्स चल रहे हैं और पिछले लेक्चर में हमने आपको शनि की ढैया के बारे में बताया था, शनि की ढैया। और आज जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है शनि की साढ़े साती। शनि की साढ़े साती के बारे में आज डिस्कस करेंगे। तो शनि एक स्लो मूविंग प्लेनेट है, जैसा आप जानते हैं, पहले ही बता चुके हैं। और ये 30 वर्ष में, 30 इयर्स में पूरा ब्रह्मांड का एक चक्कर लगाते हैं। ब्रह्मांड या नक्षत्र मंडल या आकाश मंडल या ज़ोडिएक का एक चक्र 30 साल में पूरा करते हैं। और पूरे ब्रह्मांड में चूँकि 12 राशियां हैं, इसलिए एक राशि को ये ढाई वर्ष में कवर करते हैं। ढाई वर्ष में एक राशि में रहते हैं। तो शनि की साढ़े साती के बारे में डेफिनेशन इनकी इस तरह से है कि जब व्यक्ति की जन्म राशि, जन्म राशि या चंद्र राशि, जन्म राशि चंद्र राशि किसको कहते हैं? जहाँ जन्म, उसकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जहाँ बैठा है तो वो जन्म राशि होती है। चंद्रमा जिस भी घर में जिस राशि में बैठा होगा वो राशि जो उसकी चंद्र राशि या जन्म राशि कहलाएगी। तो शनि की साढ़े साती के बारे में डेफिनेशन ये है कि शनि जब व्यक्ति की जन्म राशि से बारहवें स्थान में, यानी उस राशि से जस्ट पहले स्थान में जब इंटर करेंगे, गोचर में प्रवेश करेंगे, तो वो शनि की साढ़े साती स्टार्ट होती है। तो शनि की साढ़े साती स्टार्ट हुई जब शनि जिस जो उस व्यक्ति की जन्म कुंडली में जो जन्म राशि है उससे बारहवें भाव में या जस्ट उसके पहले भाव में जब शनि इंटर करेंगे तो वो शनि की साढ़े साती स्टार्ट हो गई। तो वहाँ ढाई वर्ष तक रहेंगे, क्योंकि एक राशि में ढाई वर्ष रहते हैं। और फिर उसके बाद जन्म राशि में आएंगे तो जन्म राशि में ढाई वर्ष रहेंगे और उसके बाद फिर जन्म राशि से अगली राशि में ढाई वर्ष रहेंगे। इस तरीके से ढाई वर्ष, ढाई वर्ष और ढाई वर्ष, यानी तीन राशियों में रहने को साढ़े साती कहा जाता है, क्योंकि साढ़े सात वर्ष हो जाएंगे। ढाई को अगर तीन से मल्टीप्लाई करें तो साढ़े सात आता है, तो वो साढ़े सात वर्ष तक व्यक्ति की जन्म राशि या चंद्र राशि यानी चंद्रमा के ऊपर इनका क्या इफेक्ट है, तो उसके हिसाब से ये साढ़े सात वर्ष पूरा कवर करते हैं और उसी को शनि की साढ़े साती कहा जाता है। अब देखिए, पूरे भचक्कर, पूरे ज़ोडिएक या पूरा ब्रह्मांड का चक्कर इन्होंने तीस वर्ष में लगाया और यहाँ पर साढ़े सात वर्ष लगाए एक उसी व्यक्ति की साढ़े साती कवर करने में। मान लीजिए कि शनि यहाँ इस समय मकर राशि में है तो ढाई वर्ष यहाँ, ढाई वर्ष यहाँ, ढाई वर्ष यहाँ, ये साढ़े सात वर्ष लगे। तो इसके बाद फिर जब ये दोबारा फिर साढ़े बाईस वर्ष के बाद लौट के आएंगे तो फिर से साढ़े साती स्टार्ट हो जाएगी। क्लियर? यानी व्यक्ति की जो साढ़े साती चल रही है तो साढ़े सात साल कवर करने के बाद फिर से साढ़े बाईस वर्ष के बाद उसकी साढ़े साती फिर से आएगी।
तो ये आपने देखा कि शनि जिस समय गोचर में, जिस समय व्यक्ति की जन्म कुंडली में जो उसकी चंद्र राशि या जन्म राशि है उससे जस्ट पहले वाले घर में या बारहवें घर में जब वो इंटर करेंगे तो साढ़े साती स्टार्ट हुई, ढाई वर्ष वहाँ, फिर जन्म राशि पे ढाई वर्ष और उसके अगली राशि पे ढाई वर्ष रहेंगे, यानी कुल साढ़े सात वर्ष तक रहेंगे। तो इसी को इसी को साढ़े साती कहा जाता है। क्लियर? इसी को साढ़े साती कहते हैं। महादेव ने, शिव जी ने इनको आशीर्वाद दिया और इनको, शनि को न्यायाधीश या जज की पदवी दिया। इनको जज की पदवी का मतलब ये है कि व्यक्ति जो भी अपने जीवन में कर्म करता है, अपने जीवन में जो भी शुभ या अशुभ कर्म कर रहा है, तो उसका शुभ या अशुभ परिणाम जो भी मिलेगा उसका देने का अधिकार सिर्फ शनि महाराज को है। शनि जो है उसके शुभ या अशुभ परिणाम कर्मों के हिसाब से उसका परिणाम देते हैं। ये महादेव ने इनको आशीर्वाद दिया और उसका अधिकार सिर्फ शनि के पास में है। तो जो फादर ऑफ Astrology पराशर हैं, पराशर ने भी अपने श्लोक में यही कहा कि उस व्यक्ति को जो उसने शुभ या अशुभ कर्म किए हैं उसके अशुभ या शुभ या अशुभ कर्म फल उसको परिणाम मिलेंगे और वो भोगने ही पड़ेंगे, उसका कोई अन्य विकल्प नहीं है। ये श्लोक इस तरह से है कि अवश्यमेव भुक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम न भुक्तम क्षीयते कर्म कल्प कोटि शतैरपि। इसका मतलब ये है कि व्यक्ति ने अपने जीवन में जो कर्म शुभ या अशुभ किए या कर रहे हैं उसका परिणाम शुभ या अशुभ उसी अनुसार उसको भोगना ही पड़ेगा, उसका कोई अन्य विकल्प है ही नहीं। ये क्लियर कट बताया कि जो भी कर्म है इंसान के उसको उसका कर्मफल भोगना ही पड़ेगा। तो इस तरीके से और उन परिणामों का यानी उन कर्मफलों का देने का अधिकार जो है सिर्फ शनि को दिया महादेव ने कि शनि महाराज जो है यही उसका कर्मफल देते हैं इंसान का। तो अब ये देखिए, चूँकि बहुत ही स्लो मूविंग प्लेनेट है, ये ढाई वर्ष तक एक राशि में है और जब साढ़े सात ही स्टार्ट हुई है तो ये ढाई ढाई और ढाई मिला के साढ़े सात वर्ष तक, तो अगर कुंडली में शनि अच्छे हैं तो शनि अच्छे हैं, शनि खुद कोई अच्छा या ख़राब परिणाम नहीं दे रहे हैं, वो तो एक इंडिकेशन है, वो आपको बता रहे हैं कि आपके कर्म के अनुसार आपको ये परिणाम मिल रहे हैं। तो अगर वो कुंडली में अच्छे हैं शनि, इसके मतलब एक अच्छा इंडिकेटर है कि उस व्यक्ति ने अच्छे कर्म किए इसलिए उसको अच्छा परिणाम मिल रहा है। साढ़े सात वर्ष तक वो अच्छे परिणाम मिलेंगे या अशुभ परिणाम बहुत कम होंगे। लेकिन अगर उसकी, उस व्यक्ति की कुंडली में शनि खराब है, मारक हैं, अशुभ हैं और निर्बल हैं और तो वो क्या होगा कि उसके परिणाम फिर शनि के साढ़े साती के परिणाम बहुत ज़्यादा ख़राब होंगे और साढ़े सात वर्ष एक बहुत लंबा पीरियड है, तो वो व्यक्ति जो है बहुत ज़्यादा कष्ट झेलेगा। इसीलिए लोग साढ़े साती से घबराते हैं। ढैया में ढाई वर्ष और साढ़े साती में साढ़े सात वर्ष तक का पीरियड बहुत लंबा पीरियड है। और अगर सपोज़ वो कुंडली में शनि खराब है तो वो एक बहुत लंबे पीरियड के लिए उस व्यक्ति को कष्ट झेलना पड़ता है। इसीलिए लोग घबराते हैं शनि के साढ़े साती से। क्लियर? <clears throat> तो शनि की साढ़े साती के बारे में आपको बताया कि अगर वो अच्छे हैं तो परिणाम अच्छे होंगे, ख़राब हैं तो परिणाम ख़राब होंगे। अच्छा, अब शनि जिस समय साढ़े साती प्रारंभ होती है तो ये अपने इनको कहा जाता है कि तीन चरण में है, इनके तीन चरण होते हैं, राइट। तीन चरण का मतलब कि ये जिस समय मान लीजिए कि शनि इस समय ये गोचर में मकर राशि में है, इस समय चल रहे हैं, तो शनि मकर राशि में है तो उसके जस्ट पहले वाली राशि आपको बताया बारहवें भाव में, तो ये एक तो ये राशि इन्होंने कवर किया तो इसको अंतिम चरण कहा जाएगा। जिस जिस जो चंद्र राशि है वो दूसरा चरण कहलाएगी और इसके बाद जो तीसरी राशि कवर होगी ढाई वर्ष की वो पहला चरण। क्लियर? मतलब जन्म राशि से पहले वाला, पहली वाली राशि अंतिम चरण में, जन्म राशि वाला जो फेज़ है ढाई साल का वो दूसरा चरण, और इस जन्म राशि के बाद वाला जो पीरियड आएगा ढाई साल उसको पहला चरण कहेंगे। तो ये तीन चरण जो है वो साढ़े साती के तीन चरण यानी ढाई वर्ष, ढाई वर्ष, ढाई वर्ष, इसी को चरण कहा। ये उससे आप कंफ्यूज ना करिए कि एक राशि में हमने शुरू में बताया आपको एक राशि बारह राशियाँ हैं, एक राशि में सवा दो नक्षत्र होते हैं और एक नक्षत्र में चार चरण होते हैं, वो बिल्कुल डिफरेंट चीज़ है। यहाँ सिर्फ शनि की साढ़े साती के तीन चरण का कहने का मतलब कि तीन फेजेस हैं, तीन स्टेजेस हैं इसकी लाइफ के, इसकी स्टेज के साढ़े साती के। तो ये अंतिम चरण में होगा, ये दूसरा चरण और ये पहला चरण में होगा। अब शनि जो है इस समय दिसंबर 2021 चल रहा है अभी, दिसंबर 2021 में मकर राशि में, कैप्रिकॉर्न राशि में गोचर में है। तो सपोज़ किसी व्यक्ति की अगर वो जन्म राशि या चंद्र राशि अगर मकर है, मकर है, कैप्रिकॉर्न है, तो इसके मतलब उसकी साढ़े साती चल रही है, साढ़े साती चल रही है दिसंबर 2021 में। और अगर जन्म राशि मकर है, इसके मतलब कि शनि यहाँ पर है इस समय गोचर में, तो इसका ये जो नाइन्थ, इसके जस्ट पहले वाली राशि धनु राशि या सेजिटेरियस है, वो अंतिम चरण में है, यानी अब ख़त्म होने वाली है। और ये दूसरा चरण जो है ये इनका मकर राशि में है और इसके बाद जो आएगा स्टेज यानी एलेवेंथ राशि कुंभ राशि, ये जो है इसमें पहला चरण होगा। क्लियर? इस तरह से इनके ये इस समय ये माने साढ़े साती में तीन राशियां कवर हो रही हैं, एक धनु राशि, मकर राशि और कुंभ राशि। तो किसी भी साढ़े साती में तीन राशियां कवर होती हैं।
अभी दिसंबर 2021 में मकर राशि में है। इस समय धनु, मकर और कुंभ तीन राशियाँ इनकी कवर हो रही हैं, तीन राशियों का ये फल देंगे। और इसके बाद अभी ये 29 अप्रैल 2022, अभी दिसंबर 21 है, इसमें मकर में है। अभी अभी 29 अप्रैल 2022 को शनि जो है वो मकर से कुंभ राशि में चले जाएंगे गोचर में। तब क्या होगा, उस समय जो ये धनु राशि का जो अंतिम चरण चल रहा है ये ख़त्म हो जाएगा। यानी इस व्यक्ति को या जिस व्यक्ति की नाइन्थ राशि है, जन्म राशि, उसको शनि की साढ़े साती से छुटकारा मिल जाएगा। वो अंतिम चरण में है, वो ख़त्म हो जाएगा। तो फिर क्या होगा, यहाँ पर ये ये आ जाएगा अंतिम चरण में। जब ये मकर से कुंभ राशि में आएंगे गोचर में, तो ये अंतिम चरण में आ जाएगा मकर, ये ये सेकंड चरण हो जाएगा और मीन राशि जो है वो पहले चरण में आ जाएगी। यानी कुंभ राशि में जाने से फिर तीन राशियां कवर होंगी, तो ये वाला राशि हट जाएगी और ये 10, 11 और 12 तीन राशियां उस समय कवर होंगी। अब जैसे कि आपने गोचर में इसके पहले तमाम हमने लेक्चर्स में बताया है कि किसी भी ग्रह का गोचर जो होता है वो उसकी जन्म कुंडली में क्या पोजीशन, क्या स्टेटस है, उसी पे डिपेंड करता है। इसी तरीके से शनि की साढ़े साती हो, ढैया हो, इनका गोचर में हो, तो वो दशा अंतर्दशा हो, सब जगह वो सारी चीज़ें जो है इनकी जन्म कुंडली में क्या, उस व्यक्ति की जन्म कुंडली में शनि कैसा है, इस पे डिपेंड करेगा। अगर शनि अच्छा है, शुभ है, बली है, यानी स्ट्रांग है, और इसके अलावा अगर वो योग कारक है तो वो बढ़िया फल देगा, साढ़े साती में भी बहुत बढ़िया फल देगा, या अशुभ फल बहुत कम होंगे। लेकिन अगर वो अशुभ है, निर्बल है, मारक है, तो उस कंडीशन में इसके फल खराब होंगे। तो इसलिए साढ़े साती की स्टडी करते समय, देखते समय इस बात को देखना ज़रूरी है कि व्यक्ति की जन्म कुंडली में शनि का स्टेटस या उसकी पोजीशन क्या है, कैसा है वो जन्म कुंडली में। अब मान लीजिए कि वो शनि स्ट्रांग है, बढ़िया है, तो कैसे देखेंगे? तो उसके लिए क्या पॉइंट्स होंगे कि एक तो शनि जो है लग्नेश के मित्र होने चाहिए। जब लग्नेश, ये लग्न है, लग्नेश का जो मित्र होगा अगर शनि, तो परिणाम इसके बढ़िया होंगे। सेकंड नंबर, ये लग्न से अच्छे स्थान में बैठना चाहिए। अच्छे स्थान क्या है? केंद्र हो 1 4 7 10, या त्रिकोण हो 1 5 और 9। पहले भी बता चुके हैं कि अच्छे स्थान है केंद्र या त्रिकोण, इसमें अगर शनि बैठे हैं और अपनी अच्छी राशि, अच्छी राशि यानी उच्च राशि में हो या स्वराशि में हो या मित्र की राशि में हो, तो वो अच्छा फल देंगे। और शनि जहाँ बैठे होंगे जन्म कुंडली में, उस पर अगर शुभ ग्रहों की युति दृष्टि है तो फिर और बढ़िया फल, और अगर डिग्री वाइज बढ़िया है तो फिर वो अच्छा फल देंगे। क्लियर। अब मान लीजिए कि शनि जो है वो ख़राब है, जन्म कुंडली में ख़राब है, तो वो डेफिनेटली वो उसमें साढ़े साती में भी ख़राब फल देंगे। तो कैसे पता चले कि ख़राब है? उस कंडीशन में क्या होगा कि शनि जो है लग्नेश के शत्रु हो जाएंगे। लग्नेश के जब शत्रु होंगे तो ये अच्छा फल नहीं देंगे। सेकंड नंबर, लग्न से ये अशुभ स्थानों में बैठे हों। अशुभ स्थान क्या है?
तीन तीन, छः, आठ और बारह ये अशुभ स्थान माने जाते हैं। तीन, छः, आठ और बारह स्थान में अगर शनि बैठे हैं तो जन्म कुंडली में <clears throat> तो अच्छा नहीं माना जाएगा। इसके अलावा मान लीजिए कि वो अपनी नीच राशि में बैठे हैं या शत्रु की राशि में बैठे हैं, जहाँ बैठे हैं वहाँ पर अशुभ ग्रहों की युति दृष्टि है, इनकी डिग्री भी अच्छी नहीं है, उस कंडीशन में शनि खराब हो गए। तो वो एक इंडिकेशन हो गया, एक इंडिकेट कर रहे हैं कि इस व्यक्ति की जब साढ़े साती आएगी तो इसको बहुत कष्ट झेलना पड़ेगा और इसके परिणाम अच्छे नहीं होंगे। तो एक तो ये पॉइंट्स इस तरह से जन्म कुंडली में देखा। इसके अलावा कुछ चीज़ें और भी देखनी चाहिए जिस समय शनि की साढ़े साती आप देख रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं कि <clears throat> साढ़े साती जिस समय शुरू हो रही है उस समय आप देखिए कि किस ग्रह की दशा अंतर्दशा चल रही है। अगर किसी शुभ ग्रह की दशा अंतर्दशा है, ऐसे ग्रह की दशा अंतर्दशा है जो शनि का मित्र है, तो फिर वो परिणाम अच्छे होंगे। अगर वो शनि के शत्रु की दशा अंतर्दशा है तो फिर वो परिणाम अच्छे नहीं होंगे। सेकंड चीज़ की शनि गोचर में जब जिस राशि में इंटर कर रहे हैं साढ़े साती के समय, तो जो जिस राशि में इंटर कर रहे हैं तो उस राशि का स्वामी उन या तो वो स्वयं खुद हो और या फिर उनका मित्र हो। तो जिस राशि में इंटर कर रहे हैं उस राशि का स्वामी अगर उनका मित्र है तो फिर वो परिणाम अच्छे होंगे, अगर शत्रु होगा तो परिणाम खराब होंगे। दो चीज़ें ये हुई। थर्ड चीज़, एक चीज़ और देखनी चाहिए कि शनि जिस राशि में इंटर कर रहे हैं तो उस राशि में, एक राशि में सवा दो नक्षत्र होते हैं, तो जिस राशि में इंटर किया उसका कोई किसी न किसी नक्षत्र में भी इंटर करेंगे, तो उस नक्षत्र के स्वामी से इनका क्या रिलेशन है। अगर उस नक्षत्र के स्वामी से शनि की दोस्ती है, मित्रता है, तो परिणाम अच्छे, और अगर शत्रुता है तो परिणाम खराब होंगे। एक पॉइंट और, चौथा पॉइंट है, ये भी देखना चाहिए कि शनि जिस समय साढ़े साती में हैं राशियों में, तो उस समय बृहस्पति या तो इनके साथ बैठे हों या बृहस्पति की दृष्टि हो, तो बृहस्पति की दृष्टि बहुत ही अमृत समान होती है और बृहस्पति सबसे शुभ ग्रह माने जाते हैं। तो अगर बृहस्पति की दृष्टि जितने समय तक पड़ेगी तो उतने समय तक वो परिणाम अगर अशुभ दे रहे हैं तो अशुभ परिणाम बहुत कम हो जाएंगे, और अगर शुभ परिणाम दे रहे हैं तो शुभ परिणाम और और ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे। इस तरीके से ये इतने पॉइंट्स देखने चाहिए शनि की साढ़े साती स्टडी करते समय। तो इसको अब अगले लेक्चर में हम आपको और ज़्यादा एग्जाम्पल्स लेके बताएंगे कि डिफरेंट लग्न की कुंडलियों में इनकी क्या पोजीशन होगी। वो ये तो अभी देखा कि किस तरीके से फल अच्छा है या ख़राब है, लेकिन एक्चुअली वो क्या फल देंगे, किस तरह वो क्या फल देंगे, तो ये डिफरेंट लग्न की कुंडलियों में फल उस, उसका जो है फल डिफरेंट हो जाएगा। तो इसको अगले लेक्चर में फिर हम आपको बताएंगे कि और एग्जाम्पल्स लेके कि डिफरेंट लग्न की कुंडलियों में साढ़े साती अगर चल रही है तो उसका परिणाम क्या होगा। सभी में मतलब ये ये मान के चलेंगे कि ये टेंथ राशि में गोचर में है इस समय, दिसंबर 2021 में टेंथ राशि यानी मकर राशि में गोचर में है। तो वो अगर व्यक्ति की मकर राशि है, जन्म राशि या चंद्र राशि, तो लेकिन लग्न उसकी डिफरेंट है तो ये फल डिफरेंट हो जाएंगे। तो इसको फिर अगले लेक्चर में लेक्चर में बताएंगे। और इसको आप बहुत ध्यान से देखें कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है और ये लाइफ में, इंसान की लाइफ में दो तीन चार ये शनि की साढ़े साती आती हैं और क्योंकि साढ़े बाईस वर्ष के बाद फिर से रिपीट होता है वो साढ़े साती, तो इसको जो है आप लोग ध्यान से देखें, स्टडी करें। अगर नहीं सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब करिए, जिससे कि आपको कंटिन्यूएशन में, अब इसके बाद जो कंटिन्यूएशन में आएगा अगर आप इसको नहीं अटेंड करेंगे तो आगे वाला लेक्चर नहीं समझ में आएगा। इसलिए कंटिन्यूएशन में एक के बाद एक लेक्चर अटेंड करते जाइए और ये चीज़ें आसानी से आपको समझ में आने लगेंगी। Thank you.